दोस्तों, आज शाम को जो वीडियो डाला था जहां पर छत्रपति शिवाजी महाराज की मूर्ति विखंडित हो गई थी, उस पर थोड़ा रिसर्च करने पर मुझे नेवी का वर्क ऑर्डर मिला, जिसमें उन्होंने आर्टिस्ट्री नाम की कल्याण की कंपनी को ये कॉन्ट्रैक्ट। थोड़ी और रिसर्च करने पर पता चला कि ये कॉन्ट्रैक्ट जयदीप आप्टे नाम के शिल्पकार को दिया था, जो महज 24 साल के हैं और उनकी लाइफ में उन्होंने इतना बड़ा प्रोजेक्ट, इतनी बड़ी मूर्ति कभी बनाई नहीं थी। ये उनका सबसे पहला और सबसे बड़ा ऑर्डर था। दूसरी बात, उन्होंने खुद सनातन प्रभात, ये अपने एक हिंदू धर्म के साप्ताहिक में, मासिक साप्ताहिक मुझे पता नहीं, लेकिन उसमें उन्होंने बताया कि ये उनका सबसे बड़ा और सबसे पहला कॉन्ट्रैक्ट है। बनाते वक्त उस ब्रॉन्ज के पुतले को बनने के लिए कम से कम तीन साल लगने वाले थे, जिसे उन्होंने छः महीने में पूरा किया। बनाने के लिए बहुत सारी कठिनाइयाँ आई, उन्होंने थ्री प्रिंटिंग का इस्तेमाल किया। अब अगर आप वीडियो और फोटोज़ देखें तो ब्रॉन्ज का पुतला fiber में कैसे तब्दील हो गया, क्या ये जांच का विषय नहीं होना चाहिए? आप अगर देखोगे तो वो fiber लग रहा है, कहीं से भी ब्रॉन्ज या मेटल नहीं लग रहा। दूसरी बात, उन्होंने कहा कि उनके दोस्त ने रातों रात 18 प्रिंटिंग मशीन्स लगाए और ये काम किया गया। इस सब में बहुत बड़ा घोटाला ज़रूर है, इसकी जांच ज़रूर होनी चाहिए। जय हिंद, जय।